बहुत से स्टूडेंट्स के मन में होता है कि Test Series का अभ्यास क्यों करें, या फिर जो छात्र Test Series लेते भी हैं तो पूर्णतः सॉल्व नहीं करते और बीच में छोड़ देते हैं। ऐसे सभी छात्रों के लिए ये लेक्चर है कि Test Series का अभ्यास क्यों करें और कैसे करें। सफल परीक्षार्थी भी प्रारंभिक परीक्षा के लिए अक्सर Test Series के अभ्यास करने की सलाह देते हैं, जिसे इनकार भी नहीं किया जा सकता, क्योंकि पिछले कुछ वर्षों से प्री के प्रश्नों के स्वरूप में जिस तरह की जटिलताएँ, भ्रामक विकल्प, विकल्पों के समूह तथा प्रश्नों के आकार में वृद्धि हुई है, इन सबको देखते हुए यह अभ्यास एक अनिवार्य सा मालूम पड़ता है। मैं इस लेख में आपसे कुछ उन विशेष बिंदुओं के बारे में चर्चा करने जा रहा हूँ ताकि इस अभ्यास को आप अपने लिए अधिक से अधिक लाभकारी बना सकें। सबसे पहले देखते हैं Test Series का अभ्यास क्यों करें। यह एक प्रकार से स्वयं को वातावरण के अनुकूल बनाने जैसा है, जैसे कि अंतरिक्ष में जाने से पहले अंतरिक्ष यात्री करते हैं ताकि वे वहाँ के विपरीत परिस्थितियों का मुकाबला कर सकें। यदि आप सही तरीके से पूरी सतर्कता एवं समर्पण के साथ Test Series हल करते हैं तो उससे आपको निम्न प्रकार के ऐसे मनोवैज्ञानिक लाभ मिलते हैं जिनकी उपेक्षा भी नहीं की जा सकती। ऐसे आवश्यक परिवर्तन हैं, इससे आपके पहले से ही प्रश्न पत्र के चुनौतीपूर्ण चेहरे से जान पहचान हो जाती है। यह पहचान आपको परीक्षा हॉल में सरल और सहज बनाए रखती है। दूसरा, प्रश्नों की जटिलताओं के साथ आपका मानसिक तालमेल बैठ जाता है, यानी कि आपके दिमाग का प्रश्न के साथ एक लय आ जाती है। ऊपर के दोनों परिवर्तन आपकी क्षमता में कई गुना वृद्धि कर देते हैं। पूर्व अभ्यास आपके अंदर के भय को कम करके आप में आत्मविश्वास जागृत कर देते हैं, जिसकी जरूरत परीक्षा हॉल में सबसे अधिक होती है। अब जानते हैं Test Series का अभ्यास कैसे करें। अधिक से अधिक अभ्यास करने से ज़्यादा बेहतर है कि कम ही अभ्यास करें, लेकिन सही तरीके से। इस बात को गांठ बांध लें कि यह एक मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया है, ना कि ज्ञान अर्जन करने की कोई विधि। आइए कुछ आवश्यक तरीकों पर एक निगाह डालते हैं, जिसमें नॉलेज के लिए अभ्यास ना करें, इससे आपको कुछ विशेष लाभ नहीं होगा, फिर भी महत्वपूर्ण तथ्यों के आने पर उसे ध्यान में रखें। अपने अभ्यास को प्रश्नों के जटिल स्वरूप से अच्छी तरह परिचित होने पर केंद्रित करें ताकि इसके भूल भुलैये वाले रास्ते आपकी पहचान और पकड़ में आ जाए। यह सबसे अधिक जरूरी है। शुरू के 3-4 टेस्ट पेपर्स बहुत आराम के साथ प्रश्नों की उलझनों को समझने में लगाएं, चाहे एक पेपर के लिए पूरा एक दिन क्यों ना लग जाए। लगभग 10 से 15 पेपर्स तो हल करने ही चाहिए, तभी दिमाग उसमें रम सकेगा। टेस्ट पेपर्स के स्तर एवं स्वरूप वास्तविक परीक्षा के समकक्ष या उससे थोड़ा ही कम होना चाहिए। लगभग 8 से 10 पेपर्स तो बिल्कुल परीक्षा की ही पद्धति से हल करें।
यानी कि एक कमरे में बैठकर दो घंटे में हल करना है। यदि स्कोर कम आते हैं तो निराश बिल्कुल भी ना हो। यहाँ मुख्य बातें स्कोर करना नहीं है, बल्कि पेपर के साथ मानसिक सामंजस्य बैठाना है, जो अभ्यास करने से अपने आप ही होगा। आशा करता हूँ आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो। धन्यवाद।